Hello friend, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम जानेंगे सेल एवं बैटरी को सीरीज और पैरेलल कनेक्शन क्यों करते हैं और इसका ज़्यादातर प्रयोग कब किया जाता है, इसके बारे में जानने वाले हैं। श्रेणी क्रम या सीरीज कनेक्शन। सेलों को जोड़ते समय
पहले सेल का धनात्मक सिरा दूसरे सेल के ऋणात्मक सिरे से तथा दूसरे सेल का धनात्मक सिरा तीसरे सेल के ऋणात्मक सिरे से जुड़े होते हैं और यदि यह क्रम चलता जाए तो सभी सेल श्रेणी क्रम कहलाते हैं। जिस प्रकार हमारे पास जैसे चार बैटरियाँ हैं बारह वोल्ट की, अगर उसको अड़तालीस वोल्ट बनाना है तो उसको हम सीरीज कनेक्शन करेंगे। पहले बैटरी के दूसरे बैटरी के साथ, दूसरे बैटरी के तीसरे बैटरी के साथ, इसी तरह सीरीज कनेक्शन होगा, जो कि वहाँ पर वोल्टेज ज़्यादा प्राप्त होगा। इसी को हम श्रेणी क्रम कहते हैं या सीरीज कनेक्शन कहते हैं। इसका उपयोग वोल्टेज को बढ़ाने के लिए किया जाता है, परंतु इसमें वोल्टेज तो बढ़ता है लेकिन इसमें एम्पियर नहीं बढ़ता है। एम्पियर बढ़ाने के लिए पैरेलल कनेक्शन करना पड़ता है। जिस तरह चित्र में नीचे दर्शाया गया है उसी तरह सभी सेलों एवं बैटरियों को जोड़ना है, जो कि सीरीज और श्रेणी क्रम कहलाएंगे।
समांतर क्रम या पैरेलल कनेक्शन। चित्रानुसार सभी सेल के धनात्मक सिरे आपस में जोड़े व ऋणात्मक सिरे आपस में जोड़े जाएं एवं दोनों के बिंदुओं से तार बाहर निकाला जाए तो परिपथ समांतर क्रम कहलाता है। जिस प्रकार इसमें सभी बैटरी का प्लस पॉइंट एक साथ जोड़ा गया है और निगेटिव पॉइंट एक साथ जोड़ा गया है तो ये पैरेलल कनेक्शन कहलाता है। इसमें जो भी एक बैटरी का वोल्टेज होगा वही वोल्टेज हमको प्राप्त होगा, लेकिन इसमें एम्पियर प्लस पॉइंट प्लस होगा।
एम्पियर को ज्ञात करने के लिए चित्रानुसार हम एम्पियर को सीरीज में लगाते हैं। इसके बाद हम सेल एवं बैटरी का एम्पियर मापते हैं। जिस तरह चित्र में दर्शाया गया है उसी तरह हम एम्पियर को ज्ञात करते हैं। इसी तरह नई नई जानकारी पाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।